टॉन्सिल्स प्रॉब्लम बहुत ही कॉमन है और ये जैसे जैसे आप बड़े होते हैं, कई बार बड़े होते बच्चों में ये बहुत ही भयानक रूप ले लेती हैं और कई बार आपको सर्जरी कराने की ज़रूरत भी पड़ जाती है, जिसको tonsillectomy के नाम से जाना जाता है, जिसका मतलब होता है कि जो टॉन्सिल्स हैं उनको निकाल दिया जाता है। टॉन्सिल्स होते क्या हैं? अगर आप गला खोल के देखेंगे पीछे की तरफ, जैसा आप इस इमेज में देख पा रहे हैं, पीछे की तरफ करीब यहाँ इसके ऊपर जो है दो गोल गोल स्ट्रक्चर आपको घेरे से मिलते हैं, जिसका रंग जो है बिल्कुल आपकी ज़ुबान की तरह होता है, उनको हम टॉन्सिल्स कहते हैं। ये नॉर्मली आपके गले में होते ही होते हैं, ये बहुत सारे इन्फेक्शन से आपको बचाते हैं, लेकिन अगर बार बार इन्फेक्शन होता है तो इन्फ्लेम हो जाते हैं, ये सूज के बड़े हो जाते हैं, जिसको tonsillitis कहा जाता है। अब बात करते हैं कि tonsillitis के लक्षण क्या होते हैं, सिम्टम्स क्या होते हैं। इसकी शुरुआत जनरली अगर ये Acute फेज में होता है तो अचानक बहुत तेज़ बुखार होगा क्योंकि कोई इन्फेक्शन हुआ होगा, और उसके साथ साथ गले में दर्द होगा और फिर ये जो टॉन्सिल्स हैं ये बड़े हो जाएंगे, साथ में खांसी भी आ सकती है। और अगर ये बहुत ज़्यादा बड़े हो जाते हैं तो बच्चे को खांसी के साथ उल्टी आ जाती है, बच्चे को निगलने में दर्द होती है, गला बहुत दर्द करता है और कई बार सांस लेने में भी दिक्कत होती है। ये एक इमरजेंसी कंडीशन होती है। लेकिन अगर ये बार बार होते हैं फिर धीरे धीरे बुखार आना कम हो जाता है, बट आप जब भी मौसम बदलता है, बच्चा कुछ ठंडा गर्म खाता है तो उसके टॉन्सिल्स फिर से बड़े हो जाते हैं। इस कंडीशन को chronic tonsillitis कहा जाता है और जो पहले वाली कंडीशन है जब Acute होता है उसको acute tonsillitis कहा जाता है। लक्षण लगभग सेम होते हैं, हाँ क्रोनिक में फीवर थोड़ा कम रहता है या नहीं भी आता है। इसका कारण क्या होता है? इसका कारण जनरली इन्फेक्शन ही होता है। तो सत्तर परसेंट केसेस में लगभग वायरल इन्फेक्शन की वजह से tonsillitis होता है, जो अपने आप सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट पे पैरासीटामोल लेने से, गार्गिल्स करने से, बच्चों में तो खैर गार्गिल नहीं हो सकते लेकिन बड़ों में गार्गिल्स करने से या कुछ पेन किलर्स लेने से ये बीमारी ठीक हो जाती है, कुछ कफ सिरप्स वगैरह लेने से। लेकिन अगर ये बैक्टीरियल होता है तो फिर आपको एंटीबायोटिक लेने की ज़रूरत पड़ती है और आजकल बड़े अच्छे एंटीबायोटिक्स आ गए, फटाफट से इसके रिजल्ट्स मिल जाते हैं और ये बीमारी ठीक हो जाती है। पाँच छः सात जैसी स्कूल गोइंग एज होती है बच्चों की, उस वक्त तो बहुत ज़्यादा कॉमन होते हैं ये टॉन्सिल्स। लेकिन अगर बड़े होते होते आप जब चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अठारह साल तक भी जाते हैं तब ये ज़्यादा आपको परेशान करते हैं। अगर ये रिकरेंट होते हैं या chronic tonsillitis हो जाता है तो उस समय फिर सर्जरी के अलावा आपके पास कोई ऑप्शन नहीं बचता है। छोटा सा ऑपरेशन होता है, डे केयर होता है, यानी कि आप एक ही दिन में अस्पताल से जाके वापस आ सकते हैं। सुबह ऑपरेशन होगा, शाम तक आपको छुट्टी मिल जाएगी। ई एन टी सर्जन इसको ऑपरेशन को करते हैं। तो आप अगर आपको इस तरह के लक्षण होते हैं या आपका गला बार बार दुखता है या आपको यहाँ पे कुछ गांठें महसूस होती हैं तो फिर आपको ई एन टी सर्जन को जाके मिलना चाहिए। ई एन टी यानी कि नाक कान गले के डॉक्टर से मिलना चाहिए और अपनी परेशानी को शेयर करना चाहिए सो that समय पे आपका इलाज हो जाए। इसके कॉम्प्लिकेशंस क्या हो सकते हैं? इसका कॉम्प्लिकेशंस बैक्टीरियल ख़ासतौर से tonsillitis का ये होता है कि आपकी किडनी पे भी इफेक्ट कर सकता है, आपकी ये हार्ट पे भी इफेक्ट कर सकता है। इससे एंडोकार्डाइटिस होने का खतरा बढ़ जाता है, यानी कि हार्ट के अंदर जो मसल्स होती हैं उनमें स्वेलिंग आ जाती है।
तो अगर आपको tonsillitis होता है तो आप समय रहते इसका ध्यान दें और इसको समय रहते इलाज इसका कराएं सो दैट आपको कोई दिक्कत ना हो। और अगर आपको टॉन्सिल्स बार बार होते हैं तो गले की दूसरी बीमारियां भी हो सकती हैं, कान की बीमारियां भी हो सकती हैं, तो इसलिए आपको इसका इलाज कराना समय पे बहुत ज़रूरी हो जाता है और आपको अपने बच्चे की सेहत का ख्याल रखना बहुत ज़रूरी हो जाता है। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो, वाकई पसंद आया हो, तो इसको लोगों को शेयर करें। चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब भी कर लें और बेल आइकन का बटन ज़रूर दबा लें सो दैट इस तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आपको समय पे मिलते रहें। Thank you.